नमस्कार, मैं दीपक शर्मा और आप देख रहे हो NEWS21TV और पॉजिटिव न्यूज़। आज हमारे साथ मौजूद हैं ग्राम पंचायत मीसा से सरपंच पद के भावी उम्मीदवार हैं धर्मेंद्र सौरभ जी, और आइए इनसे जानते हैं कि किन मुद्दों को लेके ये अपने गांव के बीच जाओगे। तो धर्मेंद्र जी, सबसे पहले तो स्वागत है। तो आप भावी पद के उम्मीदवार हो सरपंच पद के, तो किन मुद्दों को लेके आप गांव की जनता के बीच जाओगे, किन समस्याओं को दूर करने की बात करोगे?
धन्यवाद जी। देखिए, हमारे गांव के अंदर जब जब से सरपंच के अपना पंचायती राज एक्ट हमारे यहाँ हरियाणा में लागू हुआ है, पंजाब से जब से अलग हुआ है, तब से मूलभूत सुविधाओं के नाम पर हमारे गांव में कुछ भी नहीं है। ना अच्छी शिक्षा हमारे अपना बच्चों को मिल पा रही है, ना हमारे बच्चों को खेलने के लिए कोई अच्छा मैदान मिल पा रहा है गांव के अपना साथियों को, बच्चों को, ना ही हमारे अपना ये लगा लो किसी भी रूप में कोई स्वास्थ्य का कोई स्वास्थ्य केंद्र है, ना कोई डिस्पेंसरी है, ना कोई अपना प्राइमरी हेल्थ सेंटर है, ना कोई सीएससी है, ना ही अपना दुर्भाग्यवश हमारे गांव में कोई मवेशी अस्पताल है। और तो और कि जो बुढ़ापा पेंशन, वृद्धावस्था पेंशन या विकलांग पेंशन या फिर और गांव में जैसे भी कोई अपना लेन देन के अपना लोन वगैरह के लिए या किसी और सुविधाओं के लिए कोई बैंक या कोई डाकघर की सेवा तक नहीं है हमारे गांव के अंदर। और ये दुर्भाग्य रहा है हमारे पूर्व के सरपंचों का कि वो इन चीज़ों को ना तो मंजूर करा के ला पाए। अगर एक आध किसी ने अपना मंजूर भी करा लाया है तो वो उन चीज़ों को कर ही नहीं, करा ही नहीं पाया है। उनको अपना मतलब योजनाओं को अमली जामा ग्राउंड पर, ग्रास रूट लेवल पर कर ही नहीं पाया है। तो ये एक दुर्भाग्य है हमारे अपना अब तक के सर, सरपंचों का। मैं मतलब किसी की निंदा नहीं करना चाहता, लेकिन ये सारे काम हैं जो कि हमारी नीयत है कि इन सारे कामों को कराएंगे, चाहे बैंक की बात हो, चाहे सरकारी अस्पताल की बात हो, चाहे अपना डाकघर गांव के अंदर लाने की बात हो, चाहे गांव में ओपन जिम खुलवाने की बात हो, चाहे गांव के अंदर खेल परिसर बनवाने की बात हो। अब ये बीजेपी की सरकार है, इस सरकार में व्यायामशाला करके स्कीम और गांव में हर गांव के अंदर वह अपना ग्राउंड देने की अपना पहल की गई थी। और आसपास के हमारे लगते हुए सारे गांव के अंदर, रसूलपुर के अंदर, चांट के अंदर, डकोरा के अंदर, खेड़ला के अंदर, पेलक के अंदर, सिहौल के अंदर, यहाँ तक कि घोड़ी के अंदर अच्छे अच्छे बड़े बड़े अपना ढाई ढाई तीन तीन चार चार एकड़ में मैदान है बच्चों के लिए, उन पर ट्रैक हैं घूमने के लिए, जहाँ पर फौज की और पुलिस की भर्ती की जा सकती है। उन सारी अपना सुविधाएं हमारे आसपास के सारे गांवों के अंदर हैं। लेकिन दुर्भाग्यवश हमारा इतना मतलब इस सरपंच के बारे में हम क्या कहें जो फिलहाल मौजूदा है कि उस पर बेचारे में ये काम भी नहीं लाया गया जो हर गांव में अपना जो चीज़ सुविधा आ सकती थी, उस गांव से भी अछूता हमारा गांव है। तो इन सारी चीज़ों को हम अपना लाएंगे और साथ में एक ही कोशिश है हमारी कि एक ही छत के नीचे पटवार घर के जो हमारी पटवारी के अपना जो समस्याएं हैं, जो पटवारी से जुड़ी हुई अपना जो दिक्कतें आती हैं, जो सुविधाएं हैं, वो सारी हम अपना ग्राम सचिवालय खुलवा कर गाँव के अंदर वो लाएँ। साथ ही उसी के अंदर ही अपना मनरेगा से जुड़ी हुई, मनरेगा इतनी अच्छी स्कीम है गरीब मजदूर के लिए, लेकिन उसका अपना सही तरीके से पालन हमारे सरपंच नहीं करते, अपने अपने चहेतों को अपना देखकर और उनको अपना लूट खसोट करते हैं सरकार के धन में, और अपने अपना वोट बैंक पक्का करते हैं और अपनी जेबें भरते हैं। हम इस भ्रष्टाचार से और गांव के अंदर जो भय का माहौल है, एक प्रत्याशी हमारे यहाँ ऐसा भी है जिसने अपना गुंडागर्दी के दम पे अपना जीतने की नीयत है जिसकी, उसका भी हम भगवान की दुआ से अपना निराकरण करेंगे और गाँव के अंदर भय मुक्त और भ्रष्टाचार मुक्त अपना सेवा का प्रयास करेंगे।
तो यदि गाँव की जनता आपको आशीर्वाद के रूप में यदि जिताने का काम करती है तो प्रमुख कार्य क्या होगा जो गाँव के लिए आप सबसे पहले कराना चाहोगे जीतने के बाद?
देखिए, मेरा जो सबसे प्रमुख कार्य होगा वो ये होगा कि गाँव में हम किसी भी प्रकार से जो गरीब वर्ग है, जो अपना सरकारी सुविधाएँ जो उन गरीबों के लिए आती हैं, उनको अपना हम दिलवाएँ। साथ के साथ शिक्षा के रूप में जो हमारा अपना, अगर आपने देखा होगा तो हमारे सरकारी स्कूल की बिल्डिंग का सबसे बुरा हाल है। हमारे सरकारी अपना स्कूल में ना अच्छे टीचर हैं और जो उसका ताना बाना है, ना उसमें ग्राउंड है, ना कोई लाइब्रेरी है, ना किसी प्रकार की कोई लैब है। और एक अपना इन सारी सुविधाओं को अपना कराने के बाद कम से कम अपने स्कूल को टेंथ से ट्वेल्थ तक अपग्रेड कराएँगे, ताकि हमारे गाँव की जितनी भी महिलाएँ हैं, जितनी भी हमारी बच्चियाँ हैं, जो हमारी बहनें हैं छोटी, और जितने भी हमारे अपना भाई हैं, उन सबको कहीं दूर ना जाना पड़े, उनको अच्छी शिक्षा अपना हमारे गाँव में मिले। और दूसरी हमारा टारगेट होगा स्वास्थ्य की, कि आज की डेट में अगर मान लो किसी आदमी के साथ भी किसी के साथ कोई परेशानी बनती है तो उसको हम अपना कम से कम मोटरसाइकिल से या किसी सवारी से किसी नज़दीकी अस्पताल ले जाते हैं। लेकिन पशु एक ऐसी अपना समस्या है कि पशु को हमको अपना ले जाने के लिए कोई बड़ा ट्रैक्टर या ट्रोला या ये छोटा हाथी जैसी चीज़ें अपना करनी पड़ती हैं। हम मवेशी अस्पताल और शिक्षा और स्वास्थ्य और बैंक और खेल परिसर, इन पाँच मुद्दों को लेकर हम सबसे पहले इन पाँच चीज़ों को हम अपने टारगेट पे लेंगे और इन पाँच कार्यों को हम सबसे पहले कराएँगे। बच्चों के खेलने के लिए कोई खेल परिसर बनवाएँगे, उसमें ओपन जिम और ट्रैक बनवाएँगे, और जो सुविधाएँ अपना राष्ट्रीय लेवल पर जाने के लिए या राजकीय लेवल पर जाने के लिए हमारे प्रतिभाशाली बच्चों को चाहिए, उन सुविधाओं को हम पंचायत लेवल पे उपलब्ध कराएँगे। ये हमारे विकास के अपना है जी, जो अपना पांच हमारी वो हैं।
तो गाँव में सर जैसे और भी उम्मीदवार है, और भी उम्मीदवार लड़ रहे हैं, तो जनता आपको ही वोट क्यों दे? आप बेहतर उम्मीदवार कैसे हो सकते हो?
देखिए क्या है कि हमारे परिवार का एक, हमारे परिवार का और जो लोग मुझे जानते हैं वो सभी जानते हैं इस बात को कि सबसे ज़्यादा शिक्षित अगर कोई प्रत्याशी है, इसमें कोई अहंकारवश वाली बात नहीं है। कोई अगर इस बात को अहंकार से जोड़े तो कि भाई अहंकार अपना इसमें हम प्रदर्शित कर रहे हैं। सबसे ज़्यादा शिक्षित, सबसे ज़्यादा ईमानदार हमारे पिताजी, हमारे दादाजी के समय से और मेरा खुद का भी। अगर कोई भी गांव का आदमी एक लांछन अपना अगर लगा दे कि हमने कभी किसी का एक रुपया कभी किसी के साथ अपना कोई भ्रष्टाचार में कहीं लिप्त पाए गए हों किसी भी प्रकार से अपना, वरना आज का सरपंच है अब उसकी घरवाली सरपंच है, मैं कहना नहीं चाहिए, मतलब ये लगा लो कि तैंतीस करोड़ रुपए का कोऑपरेटिव सोसाइटी का घोटाला है, जिसके अंदर उसकी अपना घरवाली भी लिप्त है और वो खुद भी स्वयं भी लिप्त है।
आप वर्तमान के जो सरपंच हैं उनके कार्यकाल को किस नज़र से देखते हैं, उनके विकास कार्य को?
तो विकास कार्य कुछ हुआ ही नहीं है जी अपना, बहुत ख़राब हालात है। विकास कार्य के नाम पर उस पर कुछ कराया ही नहीं गया। गाँवों के अंदर एक ईंट अगर कोई आदमी ये दिखा दे कि भाई हाँ एक ईंट तो इस सरपंच ने यहाँ पर लगवाई है, एक ईंट का निर्माण कोई अपना नई का अपना कहीं डेवलपमेंट कोई इसने करके नहीं दिखाई। और जितने अपना कार्य हुए हैं वो अपना विधायक के और आपके सांसद प्रतिनिधि और सांसद के द्वारा हुए हैं। और आप यकीन नहीं मानोगे कि उनके अंदर भी जो उनके जिन्होंने वो काम किए हैं उनके ठेकेदार परेशान हैं कि भाई हमारे बिल पास नहीं होके दे रहे, उनमें सरपंच सरपंच मोटे मोटे कमीशन खा रहा है, हम कमीशन दे चुके, उसके बाद इसका पेटा नहीं भर रहा, हमारी एमई पास नहीं करके दे रहा। गांव के अंदर कम से कम बीस आदमी हैं जो ठेकेदारी कर रहे हैं या अपने जीविका का पालन कर रहे हैं और वो आदमी दुखी हैं आज की डेट में।
तो यदि आप बनते हो तो महिला कहीं देहात एरिया है, रूरल एरिया, महिला के साथ कहीं ना कहीं क्राइम देखा जाता है। यदि आप बनते हो तो महिला की सुरक्षा के लिए आप क्या विकास कार्य कराना चाहोगे अपने गाँव में?
देखिए, हमने अपने मैनिफेस्टो में अपने गांव के समक्ष अपना हमने अपना एक संकल्प पत्र रखा है कि भाई हम अपना इन चीज़ों को कराएंगे। उसमें हमने सबसे पहली जो बात रखी है वो ये रखी है कि भाई देर सवेर अब गांव अपना पहले जैसा माहौल नहीं रही, अब हमारी गांव की बहन बेटियां, हमारी अपना चाची, हमारी ताई, हमारी दादी आज की डेट में वो सुबह शाम टहलने जाती हैं, घूमने जाती हैं। तो सबसे पहले तो उन रास्तों को पक्का कराएंगे। उन रास्त आपने देखा होगा वो इतनी खस्ता हालत है हमारे गांव के, अपना सात रास्ते हैं हमारे गांव के अंदर प्रवेश करने के, सातों के सातों रास्तों पे बहुत बुरा हाल है, सारे टूटे पड़े हैं। उन सातों रास्तों को दुरुस्त कराएंगे, उन पे अपना लाइट लगवाएंगे, एलईडी लाइट लगवाएंगे कि गांव के अंदर घुसते वक्त अपना किसी को भय, अगर रात को कोई बारह बजे आ रहा है तो और सुबह पाँच बजे सैर करने जा रहा है तो उसको अपना सुविधाएं मिल सकें, अपनी रोशनी एलईडी की रोशनी मिल सके। एलईडी की रोशनी से अपना क्या होगा कि भाई वो निडर होके अपना निसंकोच होके आ जा सकेंगी, टहलने जा सकेंगी, घूमने आ जा सकेंगी। साथ ही हर एक सातों रास्तों पर आते वक्त भी और जाते वक्त भी और साथ ही गांव की फिरकी पर ही सीसीटीवी कैमरे लगवाएंगे ताकि अपना गांव के अंदर कोई भी किसी भी गलत प्रकार की कोई अपना क्रिया ना हो, और वो अगर कोई हो तो वो सीसीटीवी कैमरे में जल्द से जल्द अपना कैद हो और अपना वो अपना साथ के साथ उस गलत अपना कार्य का हम जल्द से जल्द पकड़ सकें।
तो, तो सरपंच साहब, आप अपने गांव वालों को अंत में कोई मैसेज या कुछ अपील करना चाहोगे उनसे?
देखिए, हमारी तो गांव बस्ती से हाथ जोड़ के यही अपील है कि आप एक बार निरीक्षण कीजिए इस चीज़ का कि पूर्व में जितने भी सरपंच बने हैं, क्या वो आपकी उस प्रकार से सेवा कर पाए हैं, क्या आपको भय मुक्त और भ्रष्टाचार मुक्त शासन दे पाए हैं। हमारी सिर्फ नीयत इस बात की है कि हम आपको भय मुक्त, भ्रष्टाचार मुक्त, बड़े को सम्मान देंगे, गरीब को उसका अपना हक देंगे और कभी किसी के साथ भी ना गलत व्यवहार करेंगे, ना कोई गलत अपना कार्य करेंगे। नेक नीयत से आए, अपना आए हैं सेवा करने के लिए और अगर गांव बस्ती ने सेवा का मौका दिया तो भरपूर गांव का सेवा करेंगे। और जिन कार्यों को हमने अपना 21 वादे हमने जो गांव के सामने रखे हैं, इन 21 के 21 वादों को हम कोशिश करेंगे कि अपना इनको पूरा करके जाएंगे। और सिर्फ और सिर्फ पाँच साल एक ऐसा कार्यकाल होता है, तीन सौ पैंसठ गुना में पाँच दिन, पाँच साल, तीन सौ पैंसठ दिन के हिसाब से पाँच साल में तकरीबन साढ़े अठारह सौ दिन होते हैं। अगर नीयत साफ हो, अगर इरादे अच्छे हों, तो उन अपना साढ़े अठारह सौ दिनों में से साढ़े आठ सौ दिन भी अगर आप अपना गांव की नीयत के प्रति अपना अगर आप उसमें कार्य करते हो, तो बाबूजी आपके आने वाले पचास साल भी उन पाँच सालों का मुकाबला नहीं कर सकते अगर आपकी नीयत अच्छी हो तो।
तो जैसा कि सरपंच साहब धर्मेंद्र सौरभ जी ने बताया, भावी उम्मीदवार हैं ग्राम पंचायत मीसा से, तो उन्होंने बताया हम तीन चीज़ों पर मुख्य तरह से काम करेंगे, सुरक्षा, चिकित्सा और व्यवस्था। और जो हमारी बहन बेटियां हैं उनके लिए हम जो हमारा स्कूल है उसे अपग्रेड कराने का काम करेंगे और जो हमारे गांव में महिला हैं उनके लिए सीसीटीवी कैमरा लगवाने का काम करेंगे, जिससे गांव में क्राइम ना हो सके। और आपको हमारी डिस्प्ले पे एक नंबर दिखाई दे रहा होगा, यदि किसी गांव की, शहर की, कहीं की भी कोई भी समस्या हो तो आप हमें कॉल करें, आप व्हाट्सएप नंबर पर वीडियो भेज सकते हैं और आपकी जो बात है उसको प्रमुखता से सर्वप्रथम उठाया जाएगा। धन्यवाद। यदि आपको हमारा ये प्रोग्राम अच्छा लगे तो शेयर और लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।